नमस्कार, मैं हूं doctor Sabyasachi Gupta, consultant physician, city hospital, multi speciality hospital Bhopal से बोल रहा हूँ। अभी जो सीज़न चल रहा है वो बारिश का सीज़न चल रहा है। इस दौरान मच्छर बहुत पनप रहे हैं और उससे हो रहा है बीमारियां जैसे कि डेंगू, चिकनगुनिया, मलेरिया। डेंगू की बीमारी को ब्रेकबोन फीवर भी कहा जाता है। जब ये बीमारी आपको हो जाए उसके बाद क्या प्रिकॉशंस आपको लेने हैं, इस बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ। डेंगू बुखार होने का कारण है मच्छर के काटने से उसका होना। इसमें बहुत ज़्यादा आपके हाथ पांव दुखेंगे, बुखार आएगा और चलना तक मुश्किल हो जाता है, इतना दर्द होने लगता है अपने शरीर में। ऐसे में आप डॉक्टर का सलाह लें और अपना डेंगू एंटीजन या एंटीबॉडी टेस्ट करवा लें। डेंगू के पॉजिटिव आने के बाद दूसरा टेस्ट जो हम लोग कहते हैं वो है कंप्लीट ब्लड पिक्चर, क्योंकि डेंगू में पाया गया है कि प्लेटलेट की काउंट कम हो जाती है। प्लेटलेट्स पे खास निगरानी रखनी चाहिए। ऑल्दो प्लेटलेट का नॉर्मल काउंट डेढ़ लाख से साढ़े तीन लाख होता है, इस डेंगू की बीमारी में हमने देखा है कि प्लेटलेट काउंट बीस हज़ार तक कम हो जाता है। वहाँ तक भी कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं देखे जा रहे, जबकि आज से पाँच साल पहले साठ हज़ार के प्लेटलेट काउंट में भी कॉम्प्लिकेशंस देखे जाते थे। तो अपन को एक तो इसकी कोई स्पेसिफिक ट्रीटमेंट ना होने की वजह से सिर्फ अपन को सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट दिया जाता है। जो जो गड़बड़ी हो रही है डेंगू की वजह से, जैसे गॉल ब्लैडर में सूजन हो जाना, पेट में पानी आ जाना, बुखार आना, जोड़ों में दर्द होना, ये सारे प्रॉब्लम्स को अपन लोग सिम्टोमेटिकली ठीक करते रहे और अपने प्लेटलेट काउंट पे ध्यान रखे रहे। इसी से इसका निवारण हो जाता है। पाँच से सात दिन में डेंगू की बुखार से अपन को निजात मिल जाता है। तो कुल मिला के जैसे ही आपको फीवर आए आप अपने डॉक्टर से संपर्क करें। दूसरा चीज़ आप अपना डेंगू टेस्ट कराएं। तीसरा चीज़ कंप्लीट ब्लड पिक्चर करा के प्लेटलेट देखें। बुखार हो जाने पर अपना हाइड्रेशन को बहुत अच्छा मेंटेन करें और टाइम टाइम पे जो सिम्टोमेटिक मेडिसिन है वो ले। अगर वोमिटिंग्स हो तो फिर ड्रिप और इंजेक्शन के ज़रिए अपना इलाज करवाएं, और अगर वोमिटिंग नहीं है और आप मुंह से ले रहे हैं तो सिर्फ ओरल ट्रीटमेंट से ही आपका ठीक हो जाएगा। धन्यवाद।